Welcome back to my YouTube channel need to know. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम खुद से ही कैसे zerodha का trading account open कर सकते हैं। Before watching my video don't forget to subscribe. तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस पर क्लिक करते हैं। ओपन विथ क्रोम। यहाँ पे आपको ten digit mobile number type करना है, then click on continue. Mobile number पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे आपको टाइप करना है, then continue. Next है आपकी यहाँ पे डिटेल, यहाँ पे आपको नाम और आपका ईमेल आईडी डालना है। आपके ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के आपको आपका ईमेल आईडी वेरीफाई करना है। यहाँ पे आपको आपका पैन नंबर और डेट ऑफ बर्थ टाइप करना है। और नेक्स्ट है पे account opening फ़ी, यहाँ पे थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपको ओपनिंग चार्जेस पे करना है। यहाँ पे आपको अपना यूपीआई आईडी डालना है। यूपीआई आईडी डालने के बाद आपके यूपीआई ऐप पर zerodha की तरफ से थ्री हंड्रेड रुपीज़ का पे करने का अमाउंट आएगा, वो आपको पे करना है। यहाँ पे केवाईसी की सारी डिटेल फे, फेच हो जाएगी, आपका नाम, DOB, gender, email ID, address. Then next आपको आपका प्रोफाइल फिल करना है, मैरिटल स्टेटस सिंगल और married, then mother first name and mother last name यहाँ पे टाइप करना है, बैकग्राउंड डिटेल्स, एनुअल इनकम जो भी हो आपकी वो डालना है, कमोडिटी, अदर्स, ट्रेडिंग एक्सपीरियंस जो हो आपका वो डालना है, then occupations जो आप काम करते हो वो आपको यहाँ पे लिखना है और ये एज इट इज़ रखना है। Are you politically expose, then no, then click on continue. यहाँ पे एक ऑप्शन रह गया है, just click on other commodity का, check all the details and then click on continue. Okay, then यहाँ पे आपको नेक्स्ट आपकी बैंक डिटेल फिल करनी है, branch IFSC code, branch MICR code and then आपका account number, and second time confirm करना है account नंबर। और यहाँ पे दो तीन चेक बॉक्सेस हैं वो आपको टिक करना है। उसके ऊपर आपको अगर आईएफएससी कोड पता नहीं है तो चेक के ऊपर वो दिया होता है, वो आप आपके चेक के ऊपर देख लो और यहाँ पे टाइप कर दो।
I F C code, then M I C R code और बैंक अकाउंट नंबर चेक पर ही होगा, वो यहाँ पे टाइप कर दो। देन ये नीचे के जो चेक बॉक्सेस हैं चेक करते हैं। देन क्लिक ऑन कंटिन्यू। ये आपको वहाँ से कैमरा फ़ोटो चाहिए तो इस पर अलाउ करना है। यहाँ पे मेरा स्क्रीन रिकॉर्डर चालू है इसलिए ये नहीं हो रहा है, मैं फिर से ट्राई करती हूँ। जब आप आपका अकाउंट खोल रहे होगे तब आपको ऐसा कोड आएगा, तो वो कोड को एक पेपर पे लिख के लेना है, सामने फ्रंट व्यू का एक फ़ोटो लेना है और यहाँ पे अपलोड करना है। देन नेक्स्ट हमें सिग्नेचर अपलोड करनी है। सिग्नेचर एक पेपर पे आपको करना है, उसकी उसकी जो साइज़ है वो लेस देन फाइव एम बी करना है और देन उसको भी अपलोड करना है। तो चलो यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करते हैं। तो नेक्स्ट है इनकम प्रूफ। यहाँ पे आपका जो भी आपको इजी लगे वो आप सबमिट कर सकते हो। यहाँ पे सिक्स मंथ की इन्होंने सैलरी स्लिप सबमिट की हुई है, तो पीडीएफ कन्वर्ट करके less than five M B with password यहाँ पे आपको अपलोड करना है। देन नेक्स्ट है कैंसिल चेक स्टेटमेंट। चेक के ऊपर आपकी साइन करनी है, क्रॉस करके कैंसिल लिख देना है, लेस देन फाइव एम बी करके यहाँ से आपको अपलोड करना है। तो चेक तो चेक करते हैं सारे डिटेल्स। कैंसिल चेक हो गया, अपलोड इनकम प्रूफ हो गया है, सिग्नेचर हो गया है, कॉपी ऑफ पैन सब अपलोड हो गया है। देन क्लिक ऑन कंटिन्यू। यहाँ पे इक्विटी का ई साइन करना है, तो click on e sign, e sign पे क्लिक करते हैं, ये रिडायरेक्ट हो रहा है अभी। आ, हाँ, यहाँ पे जो चेक बॉक्सेस हैं यहाँ पे चेक करते हैं। Then click on continue, proceed to e sign. यहाँ पे N S D L electronic signature service का फॉर्म है, यहाँ पे चेक करना है, टिक करते हैं और लास्ट में यहाँ पे आधार कार्ड है का नंबर टाइप करते हैं। आधार कार्ड से कनेक्टेड जो फ़ोन नंबर है वहाँ पे आपको कोड आएगा, वो कोड यहाँ पे डाल के वेरीफाई करना है। याद रहे आधार कार्ड से कनेक्टेड जो फ़ोन है उस पर ही ये कोड आएगा, तो वहाँ से वेरीफाई होगा ये। ओके, देन अभी profile verified successfully, then sign now. Sign now पर जब हम क्लिक करते हैं तो जो हमने सब कुछ जो लोड किया है बैकएंड में वो सब यहाँ पे बन के आता है, जैसे कि हमारा PAN card, salary slip, signature, cancel cheque, ये सब वहाँ पे लोड होके आता है। अभी फिर साइन आउट करने के बाद नेक्स्ट पेज आता है। यहाँ पे भी आपको टिक करना है और सेम प्रोसीजर करनी है। आधार कार्ड डालना है, आधार कार्ड से कनेक्टेड जो फ़ोन है वहाँ पे ओटीपी आएगा, वो क्लिक करके वेरीफाई करना है। ऐसा टोटल तीन बार करना पड़ता है। ये इक्विटी के लिए दो बार किया है हम लोगों ने। Sign out, then sign successfully हो गया है। इक्विटी के लिए दो बार करना पड़ेगा। देन नेक्स्ट जाएंगे कॉमोडिटी। कॉमोडिटी के लिए फिर से करते हैं सेम प्रोसीजर, साइन नाउ। जो कुछ भी अपलोड किया है वो सब दिखेगा यहाँ पे। Salary slip, cancel cheque, sign, PAN card, then sign now करते हैं। अभी ये थर्ड टाइम आ रहा है, थर्ड टाइम इसको फिर से टिक करेंगे, आधार नंबर डालेंगे, सेंड ओटीपी, ओटीपी आएगा, क्लिक करेंगे, ओके। अभी ये आपका कॉमोडिटी भी हो गया है, तो दोनों हो गए हैं, दोनों डॉक्यूमेंट हो गए। क्लिक ऑन प्रोसीड। कॉन्ग्रेचुलेशन का मेल आ गया है आपका। आपको जब ऐसा मैसेज आएगा तो समझ जाना कि आपकी रिक्वेस्ट वो जेरो zerodha के पास पहुंच गई है। So next two working day में zerodha की तरफ से आपको मेल आएगा। उस मेल में आपको आपका क्लाइंट आईडी दिया जाएगा और वहीं से ही लिंक दी जाएगी, तो वो उस लिंक से ही आपको लॉगिन करना है, आपका क्लाइंट आईडी डालना है और आपको आपका पासवर्ड कंफर्म करना है और पिन आपको डालना है। और दूसरा भी एक मेल आएगा टी पिन करके, वो टी पिन भी आपको जब आप कोई भी शेयर सेल करोगे तो तब वो टी पिन का यूज़ होगा। तो आपको ध्यान रखना है, आपका क्लाइंट आईडी ध्यान रख ध्यान में रखना है, पासवर्ड रखना है, पिन याद रखना है और टी पिन, ऐसे चार चीज़ें आपको याद रखनी है। और ये लॉगिन करने के लॉगिन करने के लिए आपको zerodha का zerodha का काइट करके ऐप है, वो प्ले स्टोर से डाउनलोड करके लेना है। काइट का ऐप ऐसा है, उसमें आपको क्लाइंट आईडी डालने के बाद आपको आपका पासवर्ड डालना है।
देन उसके बाद आपको पिन डालना है। It should be six digit. और यहाँ पे देखो लॉगिन हो गया है। यहाँ पे अभी तो ये फर्स्ट टाइम you use हो रहा है तो अभी ये खाली ही है। तो इसमें आप आपके शेयर ऐड करें और ट्रेडिंग करें। Happy trading.
Share market से रिलेटेड बेसिक चीज़ें जानने के लिए Subscribe कीजिए मेरा चैनल NEED TO KNOWN।